हेलो दोस्तों, welcome to onlyias. देखिए, जब भी बात होती है ना प्रीलिम्स एग्जाम की, यानी कि एमसीक्यूज़ की, तो एक चीज़ अक्सर चर्चा में आती है, that is elimination technique. बहुत सारे स्टूडेंट्स ये भी बोलते हैं कि अब ELIMINATION Technique का यूज़ ही नहीं रहा। क्यों? क्योंकि देखो यूपीएससी दो हज़ार बाईस में ना कुछ इस तरह के हमारे पास क्वेश्चन आए, जहाँ पर क्या था कि यूपीएससी ने थोड़ा सा एलिमिनेशन को काफ़ी रिस्ट्रिक्ट कर दिया, क्योंकि वन पेयर टू पेयर, तो यहाँ पर से अगर आपने एक आधे ऑप्शन को एलिमिनेट भी कर लिया ना तो आप अपने आंसर तक पहुँच नहीं पाते। तो इस वजह से हुआ क्या है, जो ELIMINATION Technique थी उसकी इंपॉर्टेंस थोड़ी सी आप कह सकते हो कि रिड्यूस हो चुकी है, थोड़ी सी इंपॉर्टेंस कम ज़रूर हुई है, बट वो ख़त्म नहीं हुई। मैं समझाता हूँ कैसे। जैसे कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं, और ये सारी की सारी एग्जाम्पल्स ना दो हज़ार बाईस के पेपर से ही ली गई हैं, ठीक है, कोई पुराना पेपर नहीं लिया ताकि ऐसा ना लगे कि आपको बताने के लिए, बट मैं समझाना चाहता हूँ। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये क्वेश्चन है इंडियन इकोनॉमी का, राइट। अब यहाँ पर देखो तीन स्टेटमेंट्स हमारे से पूछी गई। हो सकता है कि थोड़े से ना जैसे ऑप्शन टू और ऑप्शन थ्री आपको थोड़े से टफ लगे, ठीक है, थोड़ी सी स्टेटमेंट टफ है, अगर आपने थोड़ा डेप्थ में इकोनॉमी नहीं ना पढ़ी तो शायद इन क्वेश्चन को सॉल्व करने में थोड़ी दिक्कत आएगी। पर आप ज़रा एक बार स्टेटमेंट वन को पढ़ो। स्टेटमेंट वन में क्या बोल रहा है कि अगर इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा होती है तो आरबीआई क्या करता है, आरबीआई गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ को बाय करता है। क्या ये स्टेटमेंट ठीक है? सोचो एक बार। देखो, जब भी इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना होता है, ठीक है, अगर ज़्यादा है उसी को कंट्रोल करना होता है, राइट, तो आरबीआई क्या करेगी, आरबीआई गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ को सेल करेगी ना। अगर इनको मार्केट में सेल किया तभी तो क्या होगा, मार्केट से पैसे को विड्रॉ किया जाएगा, जो लिक्विडिटी होती है उसको बाहर निकाल सकते हैं सिस्टम से। तो पैसा जब बाहर निकलेगा सिस्टम से तभी तो इन्फ्लेशन कंट्रोल में आएगा, राइट। तो आरबीआई भैया बाय नहीं करती, ये होता है सेल। और ये काफ़ी एक बेसिक कंसेप्ट है। पिछले साल इन्फ्लेशन, अभी भी इनफैक्ट इन्फ्लेशन ज़्यादा ही है, तो आरबीआई ने इस तरह के कुछ मेजर्स भी लिए थे। तो एक तो करंट अफेयर्स में ये बात बार बार आ रही थी कि आरबीआई कुछ गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ को सेल कर रही है, ठीक है, तो इस वजह से इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने की कोशिश कर रही है। और वैसे भी देखो बहुत ही इकोनॉमी का ये बेसिक कंसेप्ट आ जाता है, जहाँ पर हम repo rate, reverse repo rate discuss करते हैं, उसी तरह से गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ भी डिस्कस किया जाता है। तो अगर आपने ये बेसिक कंसेप्ट प्रीलिम्स में इकोनॉमी का पढ़ा था तो आपको पता लग जाता कि स्टेटमेंट वन गलत है। अगर इतना भी पता लग गया तो आप देख रहे हो option A, option C, option D आपका गलत हो गया, आंसर सीधा आ गया two and three. Two and three I understand हो सकता है थोड़े से आपको लगे कि थोड़े से टफ ऑप्शंस हैं, पर सिर्फ स्टेटमेंट वन के बेसिस पे भी यहाँ पे आंसर पॉसिबल था, ठीक है। मैं देखो ऐसा नहीं है कि मैं बोल रहा हूँ कि ELIMINATION Technique hundred percent work करती है, ऐसा नहीं है, पर बहुत सारे क्वेश्चंस थे जहाँ पे ELIMINATION Technique work कर रही थी, जैसे कि ये क्वेश्चन हो गया। और देख लेते हैं, देखो ये क्वेश्चन आपका पॉलिटी का है। अब यहाँ पर देखो देखने में बहुत मुश्किल लग रहा है, जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पूछ लिया किसी एच एन सान्याल कमेटी के बारे में, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने नहीं सुना होता, तो काफ़ी डिफिकल्ट ऑप्शन है ये डेफिनेटली। पर आप एक बार स्टेटमेंट थ्री पढ़ो ज़रा। स्टेटमेंट थ्री क्या बोल रही है, Constitution of India defines civil contempt and criminal contempt. क्या ये डिफाइन वाला वर्ड देखो, क्या कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के अंदर ये चीज़ डिफाइन हो रखी है? The answer is no. ठीक है, इसके लिए हमने हमारी जो पार्लियामेंट है उसने अलग से एक्ट बनाया हुआ है। अगर आपने पॉलिटी को थोड़ा ढंग से पढ़ा हुआ है ना, तो I am very sure आपको ये चीज़ पता होगा कि कॉन्स्टिट्यूशन में इसका इसकी डेफिनेशन नहीं दे रखी। इतनी आपने बहुत सारी चीज़ें जैसे ना ऑफिस ऑफ प्रॉफिट हो गया, वो मेंशनड है बट वो डिफाइंड नहीं है। इस तरह बहुत सारी चीज़ें हैं जो मेंशनड ज़रूर है पर उनकी डेफिनेशन नहीं दे रखी। सिमिलर ये चीज़ थी, अगर सिर्फ इतना पता होता तो आप देख लेते कि नहीं स्टेटमेंट थ्री तो यार पक्का गलत है। पर क्या स्टेटमेंट थ्री गलत होने से आपका आंसर आ जाता? शायद नहीं। ठीक है, आपका सी और डी तो एलिमिनेट हो गया, आपके पास ऑप्शन थे ऑप्शन ए और ऑप्शन बी, दोनों में से एक चूज करना था। अब आप एक चीज़ रियलाइज कर रहे हो, यहाँ पर एच एन सान्याल कमेटी मुझे पता था या नहीं पता था, उसका आंसर से रेलेवेंट ही नहीं है। क्यों? देखो दो ऑप्शन बचे ना, ए और बी, दोनों में वन तो कॉमन दिया हुआ है, तो अगर आपको वन पता था कि ठीक है या गलत है, it is not important to know the answer. अगर आपको थ्री पता था, आपको सिर्फ इतना चेक करना था कि भैया क्या फोर जो है वो सही है या गलत है। अब फोर को देख लो, फोर क्या कह रहा है, parliament is vested to make laws on contempt of court. बिल्कुल हमें तो पता है कि पार्लियामेंट ने तो लॉ भी बनाया हुआ है, तो डेफिनेटली फोर तो ठीक है। तो सिंपली अगर आपको पता होता कि थर्ड गलत है और फोर्थ ठीक है, इतने पते होने से ही आपको आंसर मिल जाता कि option number B is the correct answer. ठीक है, तो एलिमिनेशन विद अंडरस्टैंडिंग, ये अगर टेक्निक है ना तो ट्रस्ट मी आपके मार्क्स बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो सकते हैं। और देख लो अगला क्वेश्चन ये देखो, थोड़ा इंटरनेशनल रिलेशंस के साथ थोड़ा देख, देख लो। पिछले साल आप जानते हो अफगानिस्तान कितना न्यूज़ में आया, यू एस ने जब वहाँ से I think अगस्त में विड्रॉ किया, ठीक है ना, तो अफगानिस्तान के बारे में बहुत चर्चा हो रही थी उनके बॉर्डर कंट्रीज के बारे में, राइट। तो थोड़ा बहुत हो सकता है कि आपको ये चीज़ पता होगी कौन से उसके बॉर्डरिंग कंट्रीज कौन सी है। चलो ठीक है, नहीं भी पता, पिछले साल अर्मेनिया अजरबैजान का कॉन्फ्लिक्ट तो सुना था नगोर्नो काराबाख के रिगार्डिंग, या नहीं सुना? वो भी तो काफ़ी न्यूज़ में था। अगर आपको बस बेसिक आइडिया होता ना कि नहीं यार अफगानिस्तान तो इधर है, अजरबैजान तो थोड़ा उससे काफ़ी दूर पड़ जाता है, तो सिर्फ इतना पता होने से आप ये चीज़ रियलाइज़ कर जाते कि बॉर्डर तो नहीं है इनका। और दोनों ही दोनों चीज़ें, अफगानिस्तान हो गया अजरबैजान हो गया, दोनों न्यूज़ में थी। थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग होती कि नहीं यार ये काफ़ी दूर है, इनके नेबर्स होने के चांसेस बहुत कम है। अगर इतना पता लग गया होता तो आप डायरेक्टली क्या करते, अजरबैजान करते गलत, आंसर आ गया था आपके सामने option number C three four and five. शायद आपको ये चीज़ें में कंफ्यूजन हो सकती थी कि भैया किर्गिस्तान है या कजाकिस्तान है या तुर्कमेनिस्तान है, यहाँ कंफ्यूजन की पॉसिबिलिटी थी, पर अजरबैजान जैसे ही आया ना वो काफ़ी आपको ऑब्वियसली पता लग गया कि ये बॉर्डर नहीं करता, और उसके बेस पे एलिमिनेशन करते हुए आप अपने आंसर तक आसानी से पहुंच गए। और देखो ये भी सारे ना दो हज़ार बाईस के मैं क्वेश्चंस करवा रहा हूँ। यहाँ देखो क्या पूछा गया, यहाँ क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज के बारे में पूछा गया। अब ये पहली बात तो देखो क्वेश्चन ही ऑब्वियस था, क्योंकि इको सर्वे जो पिछले साल का था, नॉट पिछले साल का, I mean उसके एक, एक साल पहले का, प्रीलिम्स से एक साल पहले का, उस टाइम पे अलग से एक डेडिकेटेड चैप्टर आया था क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज के बारे में। तो पहली बात तो ये कि कुछ जो क्वेश्चंस है ना प्रीलिम्स में, काफ़ी क्वेश्चंस कुछ ऐसे करंट अफेयर्स उन पैटर्न पे बन सकते हैं, राइट। तो ये क्वेश्चन भी उसी पे था। तो देखो यहाँ पे बहुत सारे थोड़े ना टफ चीज़ें पूछी गई, जैसे कि ब्रिक वाटर रेटिंग, क्या ये रेटिंग एजेंसी है या नहीं है, शायद ना पता हो। इकरा के बारे में काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को शायद ना पता हो, राइट। पर जब भी क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज के बारे में अगर आपने सिर्फ दो तीन लाइनें भी पढ़ी होती ना, जो बिल्कुल बेसिक अंडरस्टैंडिंग पढ़ी होती है कि क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज करती क्या हैं, किसके अंदर आती हैं, कौन रेगुलेट करता है, मूडी, एस एंड पी, फिच, इनका नाम सुना होता तो आपको इतना पता होता कि ये रेटिंग एजेंसी ना ये आर बी आई के अंदर नहीं है, इसके रिगार्डिंग तो थोड़ा सेबी का काम होता है। जैसे फॉर एग्जांपल कोई कंपनी है, उसको रेटिंग देनी है कि हाँ इसकी इतनी रेटिंग है, तो सेबी जो है ना वो मेजरली इस चीज़ को देखती है, क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज वाले काम को, ये आर बी आई के अंडर नहीं आती। तो अगर इतना भी पता होता ना तो ये आप आर बी आई तो डेफिनेटली ना पता है कि आर बी आई इसके साथ रिलेटेड नहीं है, तो आर बी आई को अगर आप रिजेक्ट कर देते तो ए सी और डी आपका हो जाता गलत और आपका आंसर आ जाता directly option number B, two and three only. Two and three शायद उतने टफ क्वेश्चन, टफ स्टेटमेंट से मानता हूँ, पर स्टेटमेंट वन तो डुएबल था काफ़ी। उसी तरह से देख लो साइंस एंड टेक में भी, यहाँ पर देखो आपका थोड़ा लॉजिक काम आएगा। एग्जाम्पल समझो, जैसे यहाँ क्या पूछा, other than those made by humans nano particles do not exist in nature. देखो थोड़ा बहुत तो नैनो पार्टिकल्स अगर बहुत डिटेल में भी नहीं पढ़ा, बेसिक आइडिया तो है कि नैनो पार्टिकल्स सिर्फ क्या ह्यूमंस के द्वारा बनाए जाते हैं, नहीं। ये अगर लॉजिक आपको पता होता कि नहीं सिर्फ ह्यूमंस के द्वारा नहीं, वैसे भी वो एग्जिस्ट करते हैं नेचर में, तो आप इस स्टेटमेंट वन को गलत कर देते और स्टेटमेंट वन गलत होने से आप अपने आंसर के क्लोज पहुंच जाते कि या तो थ्री ओनली है या टू एंड थ्री ओनली। तो सिर्फ चेक क्या करना है, सेकंड स्टेटमेंट चेक करनी है, और थोड़ा सा अगर आपको अंडरस्टैंडिंग होती तो आप उसको भी ठीक मार्क कर सकते थे। तो कई बार देखो ऐसा होगा जहां पर एलिमिनेशन से आपका आंसर मिल जाएगा, हाउएवर कई बार ऐसा होगा जहां पर ELIMINATION Technique आपको आंसर के अपने क्लोज लेके जाने में हेल्प करेगी कि चार ऑप्शंस थे, चार में से दो उसने हटा दिए, फिर दो में आपको चूज करना होगा, राइट। तो ज़रूरी नहीं है कि आंसर तक पहुंचे, तो यहाँ पर ये चीज़ भी आपको नोट करनी है। उसी तरह से देखो यहाँ पर भी इस क्वेश्चन को भी देखो, यहाँ पर भी थोड़ा सा टफ क्वेश्चन लग सकता है देखने में, पर यहाँ पर भी कुछ यूपीएससी ने आपके लिए हिंट्स छोड़े होते हैं। जैसे यहाँ देख लो कि जो मोनोजाइट है वो नेचुरली अकर करता है पूरे इंडियन कोस्टल सैंड्स में, जितना भी इंडिया का कोस्टल सैंड है सब जगह नेचुरली अकर करता है। ये थोड़ी सी स्टेटमेंट ना पढ़ने में ही हमें क्या लग रही है, थोड़ी सी स्टेटमेंट एक्सट्रीम लग रही है। अगर ये चीज़ हम थोड़ा सा लॉजिक लगा सकते थे तो यहाँ पर भी हम अपने आंसर तक पहुँच सकते थे, राइट। उसी तरह से इन्फ्लेशन इंडेक्स बॉन्ड्स, ये भी थोड़ा सा टफ क्वेश्चन हो सकता था, पर आप अगर स्टेटमेंट थ्री को थोड़ा सा आपने ढंग से पढ़ा होता तो आप ये चीज़ रियलाइज़ करते कि ऐसी अलग से कोई स्पेशल टैक्स प्रोविजन इसके लिए पॉसिबिलिटी थोड़ी सी कम है। मैं ये नहीं कह रहा कि ऑब्वियसली कि सब लोग इसको कर पाएंगे, ऐसा नहीं है, बट अगर आपका थोड़ा सा लॉजिक स्ट्रांग हो तो आप थोड़ा आंसर के करीब तक ज़रूर पहुंच सकते हो कि ऐसा स्पेशल टैक्स प्रोविजन इसके लिए क्यों लाने की ज़रूरत होगी। तो ये चीज़ भी गलत है, कोई ऐसा नहीं है कि इंटरेस्ट रिसीव हो गया या जो कैपिटल गेन हो रहा है वो टैक्सेबल नहीं होता या उस पर टैक्स नहीं लगता, नहीं, उस पर भी टैक्स लगता है। तो स्टेटमेंट थ्री आप जैसे ही गलत करोगे you get to your answer, that is option number A, one and two only.
ठीक है, ये कुछ एग्जांपल्स देखे हमने। इसके अलावा और भी बहुत सारे एग्जांपल हो सकते हैं यूपीएससी दो हज़ार बाईस के अंदर भी और उसके पिछले वाले सालों के अंदर भी, जो आपको हेल्प कर सकते हैं कि किस तरह से ELIMINATION Technique को आप यूज़ कर सकते हो। मैं फिर से बता रहा हूँ, ELIMINATION Technique कोई फूल प्रूफ नहीं है, कि ऐसा नहीं है कि हंड्रेड परसेंट टाइम्स ये वर्क ही करती है, बट काफ़ी क्वेश्चंस के अंदर ये आपको हेल्प कर सकती है। तो इस वजह से बिफोर we wrap up मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ। ऐसा अगर आपको ELIMINATION Technique लगानी है तो आपका नॉलेज बेस अच्छा होना चाहिए। आप ये सोच कर जाओ कि आपने कुछ नहीं पढ़ा या बहुत कम पढ़ा है एंड उसके बेसिस पे सिर्फ ELIMINATION Technique पे आपका प्रीलिम्स क्लियर हो जाएगा, तो ट्रस्ट मी आप बहुत गलत सोच में हो। ये जो प्रीलिम ELIMINATION Technique है ना, ये उन स्टूडेंट्स को सबसे ज़्यादा हेल्प करती है जिनके कहीं ना कहीं मान लो अस्सी मार्क्स आ रहे हैं, पचासी आ रहे हैं, इस तरह के मार्क्स आ रहे हैं आसपास, तो वहाँ पर दस मार्क्स या पंद्रह मार्क्स के आसपास उतने मार्क्स का यहाँ पे वेरिएशन हो सकता है जहाँ पर आपको ELIMINATION Technique हेल्प कर सकती है। ऐसा नहीं है कि आपके तीस मार्क्स आ रहे हों और आप सोचो कि ELIMINATION Technique लगाने से मेरे सौ मार्क्स आ जाएंगे, ये बिल्कुल ही गलत चीज़ है। ठीक है, तो अच्छी नॉलेज बेस होना ज़रूरी है, उन स्टूडेंट्स के लिए ज़्यादा हेल्पफुल है जिनके ठीक ठाक मार्क्स बन रहे हैं। बस आपको वो ना जब होता है कि ये लाइन है, आप बस लाइन के क्लोज में हो, तो लाइन क्रॉस करने में आपको ये हेल्प कर सकता है। ठीक है, तो ज़रूरी क्या है, आप क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़ो। जैसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स मैंने दिखाए ना, ये क्वेश्चन देखने में टफ लग रहा है और थोड़ा सा है भी टफ, पर अगर आप थोड़ा सा लॉजिक इसको ढंग से एक बार पढ़ते हो, कोशिश करते हो ढूंढने की कहाँ पे हिंट छुपा हुआ है, अगर वो चीज़ आप देख रहे हो तो आप अपने आंसर के डेफिनेटली क्लोज पहुंच सकते हो। उसी तरह से हिंट्स वाला भी हो गया। साथ ही साथ एक आप राउंड स्ट्रेटजी में भी कर सकते हो काम। कई बार होता है कि ना टाइम हम काफ़ी लगाते हैं, तो आप क्या कर सकते हो प्रीलिम्स के अंदर कि पहले राउंड के अंदर एक तरह से पहली आइट्रेशन कह लो, पहली आइट्रेशन के अंदर वो सारे क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर सकते हो जो आपको डेफिनेटली आते हैं। फिर सेकंड राउंड या सेकंड आइट्रेशन के अंदर उन कुछ क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करो जहां पर आपको लगता है कि थोड़ा सा मैं एग्जैक्टली श्योर नहीं हूँ उस तरह की चीज़ों वालों का। ठीक है, तो इस तरह से जब राउंड स्ट्रेटजी और आइट्रेशन के मेथड पे आप वर्क करोगे तो आपका इंश्योर कर पाओगे कि टाइम मैनेजमेंट के साथ साथ आप इस टेक्निक को यूज़ कर पाओ। एंड लास्टली मॉक्स के अंदर प्रैक्टिस। देखो ये जो टेक्निक है इसके लिए प्रैक्टिस चाहिए होती है। ऐसा नहीं कि आप सोचो मैं डायरेक्टली प्रीलिम्स में जाके मैं क्वेश्चन डायरेक्टली जाके ऐसे प्रैक्टिस करके मतलब डायरेक्टली जाके मैं अटेम्प्ट कर लूँगा, नहीं। मॉक्स के अंदर आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आप करोगे जब सॉल्व अपने एंड पे भी खुद पे खुद पे, तब आपको ना इस पर्टिकुलर टेक्निक को थोड़ा यूज़ करना आएगा कि कैसे ये टेक्निक को आप अच्छे से यूज़ कर सकते हो। डायरेक्टली वहाँ पे जाके करने की कोशिश करोगे नहीं हो पाएगा, इनफैक्ट ये काउंटर प्रोडक्टिव भी हो सकती है ऐसा अगर करोगे तो। तो मेक श्योर कि before you do check this thing in the prelims आपको बहुत सारे मॉक्स की प्रैक्टिस करनी है जो आपको इस टेक्निक में थोड़ा और बेहतर करने में हेल्प कर सकती है। मैं फिर से बता रहा हूँ, ELIMINATION Technique ऐसा नहीं है कि एक तरह का ब्रह्मास्त्र है, नहीं, पर ये आपको कुछ मार्क्स लेने में वहाँ पर हेल्प कर सकती है। ठीक है ना।
इसके साथ ही आप में से जो एस्पिरेंट्स प्रीलिम्स दो हज़ार बाईस की अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं वो ज्वाइन कर सकते हैं हमारा कॉम्प्रिहेंसिव प्रीलिम्स स्पेशल बैच दो हज़ार बाईस। अब इसके अंदर क्या है, एक प्रॉपर शेड्यूल के हिसाब से आपको वीडियो लेक्चर्स प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, जहां पर प्रीलिम्स का सारा का सारा सिलेबस अच्छे से कवर कर दिया जाएगा और साथ साथ सी सेट का भी कवरेज है एंड साथ साथ आपको प्रॉपर टेस्ट भी इसके अंदर मिल जाएंगे, जिसके बेस पे आप अपनी परफॉर्मेंस को वैल्यूएट कर सकते हो एंड साथ ही साथ अपने एग्जाम के अंदर अपनी जो तैयारी है उसकी स्ट्रेटजी को और भी बेहतर कर सकते हो। आप हमें इन नंबर्स पे कांटेक्ट भी कर सकते हो अपने किसी डाउट्स के लिए और साथ ही साथ इस कोर्स को एनरोल करने के लिए video dot onlyias dot in पर भी जा सकते हो। तो ये था इस पर्टिकुलर वीडियो के रिगार्डिंग। I hope आपको ये सारी की सारी चीज़ें समझ आई होंगी, ठीक है। और इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Good bye and good luck.